So welcome back to channel दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में Backtest Trader में दोस्तों। तो आज के वीडियो का टाइटल रहेगा कैंडल को कैसे ट्रेड करें और स्ट्रक्चर को कैसे ट्रेड करें। देखिए, यानी कि हम ये आज का मार्केट रहेगा trend trend repetition. Trend repetition कैसे होता है उसको मैं आप लोग को बताऊंगा और कैंडल के माध्यम से भी बताऊंगा और स्ट्रक्चर के माध्यम से भी बताऊंगा, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया। सबसे पहले हम लोग ये लेवल देख लेते हैं, ये मार्केट यहाँ से गिरना शुरू हुआ है, ठीक है। पहले आप लोग को स्ट्रक्चर समझाता हूँ, स्ट्रक्चर समझाने के बाद जो है ना ये चीज़ें समझ में आएंगी। देखिए ये लेवल से मार्केट जो है ना सेलिंग प्रेशर आया था, फिर दोबारा गया, फिर सेलिंग आया, फिर ऊपर गया, फिर सेलिंग आया, फिर ये जो लेवल है ये सपोर्ट लेवल है, ये बाइंग आया, यहाँ से बाइंग आया, फिर दोबारा यहाँ पर आया, उसके बाद देखिए यहाँ पर ये फिर बाइंग आया, फिर यहाँ से ये यहाँ पर ये, ये जो लेवल है ये, ये लेवल ये रजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है। तो ये यहाँ पर एक ट्रेड लाइन बनाया हमने जो मार्केट यहाँ पर आया, ठीक है। और मार्केट ने जैसे इसको ब्रेक किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये अब जो है ना ये रजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है, ठीक है। और साथ ही साथ यहाँ पर भी एक डाउन ट्रेंड चैनल पैटर्न आ रहा है, ठीक है, पैरेलल लाइन आ रहा है यहाँ पर। और देख सकते हैं ये जो ना ये रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है, ये रेजिस्टेंस की तरह, ये यहाँ पर ट्रेड लाइन का भी रेजिस्टेंस आ गया और यहाँ पर ये हॉरिजॉन्टल लाइन का भी रेजिस्टेंस, ये हॉरिजॉन्टल लाइन का रेजिस्टेंस आ गया और यहाँ पर ये ट्रेड लाइन का रेजिस्टेंस आ गया। तो ये ज़बरदस्त सेलिंग देखने को मिलेगा, ठीक, मिला आज। अब इसको मैं हटा देता हूँ, स्ट्रक्चर आपको समझ में आ गया। अब देखते हैं ये टाइम फ्रेम मैंने लगाया तीस मिनट का, तो तीस मिनट के टाइम फ्रेम में जब भी देखिए यहाँ पर कौन सा कैंडल बना है, स्पिनिंग टॉप। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोजी कैंडल, ये दोजी कैंडल, तो ये तीनों कैंडल जो है ना ये रिवर्सल कैंडल है। Japanese candlestick, Japanese candlestick secret आप पढ़े होंगे तो आपको पता होगा रिवर्सल कैंडल है ये। तो रिवर्सल कैंडल कहाँ पर बना है, ये रेजिस्टेंस पे बना है। यहाँ पर ट्रेड लाइन का भी रेजिस्टेंस बन रहा है, ये हॉरिजॉन्टल लाइन का भी बन रहा है, तो ये रेजिस्टेंस पे बना है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर ये हो रहा है कि हमें टाइम फ्रेम को फॉलो करना है। टाइम फ्रेम तीस मिनट का है तभी Candlestick यहाँ पर काम कर रही है। आया समझ में, पहला पॉइंट। अब दूसरा पॉइंट इसमें देखते हैं, टाइम फ्रेम को चेंज करते हैं। ये तीस मिनट के बदले में मैं आप लोग को लगा देता हूँ पाँच मिनट। तो पाँच मिनट में ना आपको ना एक रेंज को प्ले करना है, स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर को देखना है। स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर ये हो सकता है कि ये देखिए मार्केट नहीं है, यहाँ से एक रेंज बनाया, एक रेंज बनाया, यहाँ पर आप देख सकते हैं एक रेंज बनाया। रेंज बनाने के बाद जो है ना ये, ये इसी भाव पे देखिए, इसी भाव पे बहुत बड़ा बिग फॉल आया था, इसी भाव पे यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ से बिग फॉल आया था, ठीक है। ऊपर गया, फिर ये यहाँ से प्राइस से बना के नीचे आ गया। तो ये भाव इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पर भी सेलिंग आया, क्योंकि यहाँ पर भी सेलिंग आया था। फिर मार्केट ने क्या किया, देखिए इस हाई को ब्रेक नहीं कर पाया, इस हाई के ऊपर निकल जाता तो अलग बात है, ब्रेक नहीं कर पाया, नीचे आया, इस लेवल को प्राइस एक्शन बनाया और ये इसको फॉलो किया। उसके बाद में देखिए ये ज़बरदस्त तरीके से इसी लो को ब्रेक किया और रिटेस्ट किया, उसके बाद ज़बरदस्त बिग फॉल आया। तो स्ट्रक्चर समझ में आ रहा है, स्ट्रक्चर समझ में आ गया। तो जैसे ही यहाँ पर एक रेंज को ब्रेक किया, कौन से टाइम फ्रेम में, पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में। यदि आप पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में ट्रेड कर रहे हैं तो एक रेंज बनने दीजिए, उसके बाद एक ब्रेक करने दीजिए, उसके बाद इसमें समझ में आएगा। नहीं तो टाइम फ्रेम को चेंज कीजिए, आपको Candlestick वाइज ट्रेड करना है तो टाइम फ्रेम को चेंज कीजिए। अब इसमें हम लोग लगा, ये तो स्ट्रक्चर बेस आपको ब्रेक हुआ तो समझ में आ गया, ठीक है। आप इसमें सिस्टम भी लगा सकते हैं, मूविंग एवरेज का सिस्टम भी लगा सकते हैं। जैसे यहाँ पर मैं लगा लेता हूँ, मूविंग एवरेज लगा लेता हूँ। मूविंग एवरेज में मैं लगाऊंगा बीस दिन का, पचास दिन का और हंड्रेड दिन का। तो यहाँ पर मैं ई एम ए लिख देता हूँ, E M A, E M A लिखूँगा तो ये यहाँ पर आ जाएगा। और ये सिस्टम आप लोग को पता होना चाहिए। सिस्टम मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है, जब भी ये टू हंड्रेड मूविंग को क्रॉस करता है, कॉन्ट्रैक्शन एंट्री होता है तो बिग फॉल आता है। सबूत मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में विजिट कर सकते हैं। ये टू हंड्रेड मूविंग एवरेज है, ये ऊपर वाला सबसे लास्ट वाला और सबसे नीचे वाला बीस, पचास, हंड्रेड और टू हंड्रेड। तो देखिए यहाँ पर एक कॉन्ट्रैक्शन एंट्री हुआ है, इसके बाद बिग फॉल आया है, ठीक। अब इसके टाइम फ्रेम को चेंज करेंगे तो आपको और समझ में आने लगेगा। पंद्रह मिनट में करेंगे तो भी आपको ये अलग तरीके से आएगा। जैसे ये टू हंड्रेड में ब्रेक किया, नीचे आया। अब इसको तीन, तीस मिनट करते हैं, जो मैं Candlestick के बारे में बता रहा था, तो ये आपको समझ में आने लगेगा। तो Candlestick को ट्रेड करना है तो यहाँ पर टाइम फ्रेम को चेंज करना पड़ेगा। तो ये टाइम फ्रेम के कारण Candlestick एंट्री किया और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना बड़ा मोमेंटम आया। दो जी कैंडल बना, उसके बाद कंटिन्यू होना चाहिए, ये कंटिन्यू कैंडल जो है ना बनता गया। सेम तरीका से यहाँ पर भी बना था, यहाँ पर भी बना था, ठीक है। तो ये फिर ये तीस मिनट के टाइम फ्रेम में ये यहाँ पर आगे ला करके सपोर्ट लिया है, ये, ये वाला जो मूविंग एवरेज तीस मिनट के टाइम फ्रेम में, अब पाँच मिनट में वहाँ पर क्रॉस कर दिया है। तो कौन से टाइम फ्रेम में कैसे ट्रेड करना है, आज की वीडियो का मकसद यही था, आपको समझ में आ गया होगा। अगर नहीं आया है तो कमेंट कीजिए, दोबारा देखिए, आपको समझ में आएगा। बड़े टाइम फ्रेम में ट्रेड करना है तो आपको 30 मिनट का टाइम फ्रेम लगाना है और देखना है कि 30 मिनट के टाइम फ्रेम में ही ये रिपीटेशन हो रहा है, रिपीटेशन हो रहा है, ट्रेंड रिपीटेशन हो रहा है, ठीक है। तो 30 मिनट के टाइम फ्रेम में Candlestick का रिपीटेशन हो रहा है और 5 मिनट के टाइम फ्रेम में अब बताता हूँ मैं। अब इसको मैं, ये तो 5 मिनट के टाइम फ्रेम में आपको सिस्टम को फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। अब इसे मैं हटा देता हूँ। अब आप लोग को स्ट्रक्चर समझाता हूँ। ट्रेंड स्ट्रक्चर, ट्रेंड का कंटिन्यूएशन कैसे हो रहा है। देखिए ये यहाँ तक मार्केट ने एक रेंज को प्ले किया, इसको मैं कुछ नहीं करूँगा, कुछ नहीं, इसे अवॉइड करता हूँ। अब देखते हैं यहाँ पर होता क्या है। देखिए ये मार्केट नीचे आया, फिर एक ग्रीन कैंडल बना, फिर नीचे आया, फिर ग्रीन कैंडल बना, फिर स्ट्रक्चर बना, ये इस प्रकार से, इस प्रकार से स्ट्रक्चर बना, उसके बाद भड़ाक से ब्रेक किया। फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर क्या हुआ, ये स्ट्रक्चर बन रहा है, उसके बाद फिर ब्रेक हुआ। तो कहने का मतलब यही है कि ये, ये स्ट्रक्चर बनने के बाद जो है ना मोमेंटम आ रहा है, फिर यहाँ पर स्ट्रक्चर बना, उसके बाद मोमेंटम आया, तो ये यहाँ पर मोमेंटम, यहाँ पर मोमेंटम, तो दो बार रिपीटेशन हुआ कि नहीं। ये यहाँ पर आप देख सकते हैं ये रिपीटेशन हो रहा है, उसके बाद जो है ना ये, ये यहाँ से ऐसे कर करके एक सिंगल शॉट आ रहा है, फिर ये रिपीटेशन हो रहा है सेम तरीका से, सेम तरीका से आप देख सकते हैं ये रिपीटेशन हो रहा है। ये जो कॉन्सेप्ट है ना यहाँ पर ये रिपीटेशन हुआ है, ठीक है। तो मैं इसी के बारे में बात कर रहा हूँ। तो छोटे टाइम फ्रेम में रिपीटेशन होता है और बड़े टाइम फ्रेम में Candlestick को फॉलो करता है। बस यही कॉन्सेप्ट था। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं स्टूडियो में। जय हिंद।